Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 24 अगस्त 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि world table tennis tour contender Budapest 2021 में मिश्रित युगल का खिताब किसने जीता है? तो इसका सही जवाब था जी साथियान और मनिका बत्रा। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि इस्माइल साबरी याकूब को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था मलेशिया। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। ला गणेशन किस राज्य के नए राज्यपाल बने हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मणिपुर। तो तमिलनाडु के वरिष्ठ भाजपा नेता ला गणेशन को मणिपुर का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया। मणिपुर के राज्यपाल का पद इस महीने की शुरुआत में नजमा हेपतुल्ला के सेवानिवृत्त होने के बाद खाली हुआ था। उन्होंने तस्वीर में देखिए, हेपतुल्ला ने 10 अगस्त को पद छोड़ दिया था और उसी दिन सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद को अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। ला गणेशन राज्य के सतारवें राज्यपाल बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह का निधन हो गया। उन्होंने दो बार उत्तर प्रदेश के सीएम के रूप में कार्य किया, जून 1991 से सितंबर 1992 और सितंबर 1997 से नवंबर 1999 तक, और वे बाबरी मस्जिद के विध्वंसक के दौरान यूपी के सीएम रहे। इन्होंने तस्वीर में देखिए, वह दो बार के सांसद और राजस्थान और हिमाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, शैली सिंह ने विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप में किस एथलेटिक्स स्पर्धा में रजत पदक जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, लंबी कूद। तो शैली सिंह ने विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप नैरोबी में रजत पदक जीता। शैली ने लंबी कूद स्पर्धा के फाइनल में 6.59 मीटर की छलांग लगाई। शैली ने भारतीय दिग्गज अंजू बॉबी जॉर्ज के पति रॉबर्ट बॉबी से sports authority of India national centre of excellence Bangalore में प्रशिक्षण लिया। यह तस्वीर में देखिए, शैली के रजत पदक जीतने के साथ ही भारत ने इस चैंपियनशिप में अपना तीसरा पदक जीता। उनसे पहले हरियाणा के अमित खत्री ने रजत और चार बाय चार सौ मिक्स्ड रिले टीम ने कांस्य पदक जीता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनटीपीसी लिमिटेड ने किस राज्य में 25 मेगावाट की भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, आंध्र प्रदेश। तो national thermal power corporation limited ने 21 अगस्त 2021 को आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में अपने सिम्हाद्री थर्मल स्टेशन के जलाशय यानी रिजर्वॉयर पर 25 मेगावाट की भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना शुरू की। एनटीपीसी ने सिम्हाद्री में हाइड्रोजन आधारित माइक्रोग्रिड प्रणाली की एक पायलट परियोजना स्थापित करने की अपनी योजना की भी घोषणा की है। इस स्थापना के साथ एनटीपीसी की कुल स्थापित क्षमता 66,900 मेगावाट तक पहुँच गई है। बात करें यहाँ पर आंध्र प्रदेश की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna, Polavaram project Godavari. National parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हुरून ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची 2021 में किस कंपनी ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, एप्पल। तो Hurun global 500 most valuable companies की सूची 2021 में दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी एप्पल 2443 बिलियन अमेरिकी डॉलर है। दुनिया की शीर्ष छह मूल्यवान कंपनियाँ Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Facebook और टेंसेंट है। इस सूची में भारत 12 कंपनियों के साथ नौवें स्थान पर है। रिलायंस इंडस्ट्रीज 188 बिलियन अमेरिकी डॉलर 57वें स्थान पर है और सूची में शीर्ष भारतीय कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में नई दिल्ली में राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन किसने लॉन्च की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, निर्मला सीतारमन। तो केंद्रीय वित्त और कॉर्पोरेट कार्य मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन का शुभारंभ किया। राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन में केंद्र सरकार की ब्राउनफील्ड अवसंरचना परिसंपत्तियों यानी ब्राउनफील्ड इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स की चार वर्षीय पाइपलाइन भी शामिल है। केंद्रीय बजट 2021-22 में अवसंरचना निर्माण के लिए नवीन और वैकल्पिक वित्त पोषण जुटाने के साधन के रूप में परिसंपत्ति मुद्रीकरण पर बहुत जोर दिया गया था और इसमें कई प्रमुख घोषणाओं को भी शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड ने किस अरब देश में यूपीआई लॉन्च करने के लिए मुशरीक बैंक के साथ भागीदारी की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, संयुक्त अरब अमीरात। तो एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड ने संयुक्त अरब अमीरात में यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई की भुगतान प्रणाली सुविधा शुरू करने के लिए मशरीक बैंक के साथ भागीदारी की है।
यह बैंक संयुक्त अरब अमीरात का सबसे पुराना निजी स्वामित्व वाला बैंक है। इस कदम से उन भारतीय पर्यटकों को लाभ होगा जो संयुक्त अरब अमीरात में दुकानों और मर्चेंट स्टोर्स पर यूपीआई आधारित मोबाइल एप्लीकेशन का उपयोग करके अपनी खरीद के लिए भुगतान करने के लिए व्यापार या अवकाश के उद्देश्य से यूएई की यात्रा करते हैं। बात करें यहाँ पर यूएई की तो इसकी कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है यूएई दिरहम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, धर्म या मत के आधार पर हिंसक कृत्यों पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 22 अगस्त। तो संयुक्त राष्ट्र हर वर्ष 22 अगस्त को धर्म या मत के आधार पर हिंसक कृत्यों पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाता है। यह दिन धार्मिक हिंसा या विश्वास के आधार पर धार्मिक अल्पसंख्यकों यानी रिलीजियस माइनॉरिटी से संबंधित व्यक्तियों सहित हिंसा और आतंकवाद को लक्षित करने वाले कार्यों की कड़ी निंदा करने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान एनडीआरआई को पांचवें विश्व जल शिखर सम्मेलन 2021 में जल संरक्षण के लिए प्रतिष्ठित वैश्विक जल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। एनडीआरआई किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए हरियाणा। तो पांचवें विश्व जल शिखर सम्मेलन 2021 के अवसर पर राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान एनडीआरआई करनाल को जल संरक्षण और कृषि परियोजना के लिए प्रतिष्ठित वैश्विक जल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने एनडीआरआई के निदेशक डॉक्टर एम एस चौहान को यह पुरस्कार प्रदान किया। बात करें यहाँ पर हरियाणा की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Kaushalya dam Kaushalya, Anangpur dam near Surajkund. National parks में आता है सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेसर नेशनल पार्क। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय, चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निष्ठा मदान किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी गोल्फ। तो भारत की निष्ठा मदान ने हाल ही में तीन अंडर 68 के साथ ठोस प्रगति की है। यह उन्हें तस्वीर में देखिए, उन्होंने एलपीजीए क्वालिफाइंग टूर्नामेंट स्टेज वन में 36 होल के बाद टाई 14वें स्थान पर रखा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। ला गणेशन मणिपुर के न्यू गवर्नर बने हैं। उत्तर प्रदेश के फॉर्मर सीएम कल्याण सिंह का हाल ही में निधन हो गया। शैली सिंह ने वर्ल्ड एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप में लॉन्ग जंप में सिल्वर मेडल हासिल किया। एनटीपीसी लिमिटेड ने आंध्र प्रदेश में 25 मेगावाट का largest floating solar PV project शुरू किया है। Hurun global 500 most valuable companies list 2021 में एप्पल ने टॉप किया है। न्यू दिल्ली में national monetisation pipeline Nirmala Sitharaman ने लॉन्च किया।
एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड ने यूएई में यूपीआई लॉन्च करने के लिए मशरीक बैंक के साथ पार्टनरशिप की है। International day commemorating the victims of acts of violence based on religion और बिलीफ 22 अगस्त को मनाया जाता है। एनडीआरआई को ग्लोबल वाटर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। ये हरियाणा में लोकेटेड है और निष्ठा मदान गोल्फ से जुड़ी हुई है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ला गणेशन किस राज्य के नए राज्यपाल बने हैं? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में नई दिल्ली में राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन किसने लॉन्च की है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.